क्या हर्याना की जनता को इस बार मजबूत विपक्ष देखने को मिल सकता है जो सरकार की कारगोजारियों पर जूरदार ढंग से प्रहार करेगा शुकरवार को शुरू हुई एक डिवसी हर्याना विधानसभा की कारवाई में ही आक्रमक वेपक्ष का नजारा देखने को मिला वो पेंदर सिंग हुड़ा नायब सरकार पर गुस्से में लाल देखे लेकिन सवाल उठता है कि हुड़ा साहब सदन की कारवाई पर इतना नाराज क्यों दिख रहे थे सब्ते खबर इसका वशलेशन तो करेगा लेकिन इसके पहले आपको वो पूरी घटना बताते हैं जो विधायकों के शबत लेने से पहले घटी हर्याना विधान सभा की कारवाई शुरू हुई थी अभी विधान सभा में रगुवीर कादियान स्पीकर के सीट पर बैठे ही थे कि कॉंग्रस के नेता भुपेंदर सिंग हुड़ा इस बात को लेकर नाराज हो गए क्या कि रगुवीर कादियान को प्रोटेम स्पीकर ना कहकर एक्टिंग स्पीकर क्यों कहकर पुकारा गया उन्होंने नायब सैनी सरकार पर आरूप लगाया कि उनके सरकार ने स्पीकर रगुवीर कादियान का अपमान किया है उनका तर्ग था कि जब तक नई विधान सभाप ने स्पीकर का चुराव नहीं कर लेती तब तक प्रोटेम स्पीकर सदन का स्पीकर होता है उसे एक्टिंग स्पीकर नहीं कहा जाना चाहिए इसको लेकर भूपेंदर सिंग हुड़ा सरकार पर भड़क गए हुड़ा को भड़कता देख मुक्के मंतरे नाइब सैनी खड़े हुए और उन्होंने हुड़ा को जवाब देते हुए कहा कि 2005 और 2009 में प्रोटेम स्पीकर को एक्टिंग स्पीकर कहकर ही पुकारा गया था इस पर हुड़ा साब ने कहा कि जो गलतियां पहले हुई उनको अब सुधारा जाना चाहिए मानिया देख जी मैं ये कुछ दस मार्च 2005 को जो सब्त ली गई थी डॉक्टर रगवीर कादियान एमले बेरी एजे एक्टिंग स्पीकर ये आपके समय का है जी और फिर सिर्फ 2009-06 अक्तूबर 2009-जे सिंग एजे एक्टिंग स्पीकर ये आपके समय का दुन्म का ये हमारे समय के में है हमारे समय का दूज का गया होग है ये इसाजवा पस्वें इसे ने ने नी पढ़ा हुगा बहराल इस पर मुख्यमंत्रि नाइब सारी ने सहमती जताई और कहा कि अब से स्पीकर को प्रोटेम स्पीकर कहकर ही पुकारा जाएगा इस पूरे घटना करम के दोरान भुपेंदर सिंग हुड़ा पूरे आकरमक अंदाज में दिखे वक्यमंत्रि नाइब सारी जहां हुड़ा साहब के सवाल का जवाब बड़े ही विनमरता से दे रहे थे तो वहीं भुपेंदर हुड़ा का अंदाज का आकरमक था सवाल उठता है कि हुड़ा साहब का मोड अतना उक्षडा क्यों था? क्या विधान सभा के हार हुड़ा साहब अभी पचा नहीं पा रहे हैं? या हुड़ा साब इस बात को ट्रेलर दिखा रहे थे कि इस बार नायब सैनी सरकार को छोटी बड़ी किसी बात की छूट नहीं मिलने वाली है इस घटना से एक बात और साफ हो गई है कि हर्याना विधान सबा में कांग्रिस आला कमान विपक्ष का नेता किसी को भी बनाएं लेकिन असल में विपक्ष की अगवाई भूपेंदर सिंग हुड़ा ही करेंगे बियरो रिपोर्ट सत्य खबर